अग्लामों आलीकूम आव्रीवन वेलकम बैक मैं चैनल माई पैरोट वाइफ़ाइए एन मी तो friends अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नौटिफिकेशन बेल को ओल पे सेट करें ताके latest video की notification सबसे पहले आपको मिलें तो friends आज की हमारे वीडियो का टॉपिक है कि Alexander Parrot ब्रीट कप करते है तुम इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि Alexander parrot का breeding season start कप होता है और end कप होता है ताके आपके parrot adult हो, breed के लिए ready हो तो आप भी अपने parrot की breed ले सके या फिर आप baby parrot लेकर आना चाहते हो तो आपको baby parrot किस मन्त में मिलेंगा, किस मोसम में मिलेंगा ये भी आपको मैं पताऊँगी इसलिए वीडियो को एंटक्स जरूर देखना बाग कीज़ा ben Alexander Parrot Breeding के बारे में अग्टोबर में अगर आपने breeding box लगा दिया अपने Parrot के cage में या फिर कोई बड़े साइस का मट्का लगा दिया हो आपके parrot को एक से देड़ महना लग जाएंगा उसे select करने में उसे जब पूरी तसली हो जाएगी कि यहाँ पे उसके अंडे और बच्चे safe रहेंगे उसे किसी चीज का खत्रा नहीं है तो फिर उनकी meeting चालू हो जाएगी meeting होने के एक से देड़ हफते बाद आपको पहला अंडा देखने को मिल जाएगा breeding box में फिर जैसे जैसे फीमेल अंडे लेट करती जाएगी जैसे पहला अंडा दूसरा अंडा जितना ग्याप होंगा अंडों में उसे हिसाब से आपको parrot के बच्चे भी देखने मिलेगे दूसरे अंडे के बीच में चार दिन का भी गैप हो सकता है बात कीज़े अलेक्जेंडर बेबी पैरोट अंडे में से बाहर कब आते हैं अलेक्जेंडर बेबी पैरोट 28 से 30 दिन में अंडे से बाहर आ जाते है और अपका ब्रीटर जोड़ा पहले से एक्सपिरियंस है पहली से वह एक्सपिरियंस है अगर तो प्रॉपर से अंडे पे बैठ रहे हैं जिन से पहले भी बच्चे बाहर आ सकते है यहांत करते हैं इसलिए आपको अपरेल के बाद यह बेबी पैरोट मार्केट में देखने को मिल जाएगे इनका October से start हो जाता है breeding season सिर्फ Alexander Parrot का ही नहीं सारे पैरोट का season September-October से breeding season on हो जाता है अगर आपका भी पैरोट से related कोई सवाल है तो आप मुझे comment करकर पूछ सकते हो मैं उसका reply ज़रूर दूँगी या फिर उस topic पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो एक वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर करना सो जजा करना everyone